Hello friends and dear students, NIMI के मॉडल पेपर थर्ड के एमसीक्यू क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं, जिसके अभी तक हमने 100 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं, यानी कि 100 क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिए हैं, समझ लिए हैं। तो चलिए आगे के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 101, what is the defect due to non cleaning the surface before welding. Welding से पहले सतहों की सफाई न करने के कारण कौन सा दोष होता है? यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि कोई भी जॉब हमारा है जिसको हमें वेल्ड करना है, अगर उसको वेल्ड करने से पहले हम अच्छे से क्लीन नहीं करेंगे, अच्छे से साफ़ नहीं करेंगे, तो उसमें कौन सा डिफेक्ट हो सकता है? तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, सरफेस पोरोसिटी। यानी कि जब हम बीड़ लगाएंगे, जो वेल्डिंग लगाएंगे, उसके अंदर पोरोसिटी यानी कि बारीक बारीक होल उस बीड़ के अंदर आ जाएंगे, तो ये डिफेक्ट वहाँ पे हो सकता है अगर आप जॉब को अच्छे से क्लीन नहीं करेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 102, what is the reason of lack of fluidity in molten metal in brazing welding. Braze welding में पिघली हुई धातु में तरलता की कमी का क्या कारण है? यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है ब्रेजिंग के दौरान जोड़े जाने वाले जॉइंट के ऊपर अगर पिघला हुआ ब्रेजिंग मेटल अच्छे से फ्लूइड होकर जॉइंट को मजबूती से नहीं पकड़ता है, या उसमें फ्लूइडिटी की कमी। फ्लूइडिटी का मतलब क्या होता है? देखिए इसमें ये वर्ड आया है फ्लूइडिटी। फ्लूइडिटी का मतलब होता है कि हमारा जो ब्रेजिंग मेटल है, जो हमारा ब्रेजिंग फिलर रोड है, वो पिघल कर अच्छी तरह से तरल होकर जॉइंट के ऊपर फैलता है और बाद में एक अच्छा जॉइंट प्रदान करता है। अगर ब्रेजिंग के दौरान हमारा ब्रेजिंग मेटल यानी कि हमारा फिलर मेटल अच्छे से तरल नहीं होता है तो उसका रीज़न क्या है, यही हमसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, इनएडिक्वेट प्रीहीटिंग, यानी कि अपर्याप्त प्रीहीटिंग। हमारा जो जॉब है जिसको हम ब्रेजिंग कर रहे हैं, उसको अगर हम अच्छे से प्रीहीट नहीं करेंगे तो हमारा ब्रेजिंग फिलर मेटल जो है, जो हमारा ब्रेजिंग रोड है, वो उस जॉइंट के ऊपर अच्छे से पिघलेगा नहीं, अच्छे से फ्यूज़ नहीं होगा और उसके अंदर फ्लूइडिटी नहीं आएगी, वो तरलता नहीं आएगी, जिसकी वजह से वो जॉब के ऊपर अच्छा जॉइंट बना था। ठीक है, तो जब तक ब्रेजिंग मेटल में फ्लूइडिटी नहीं आती है, तरलता नहीं आती है, वहाँ पर अच्छा जॉइंट प्रोड्यूस नहीं हो सकता। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 103, what defect can be eliminated by this welding method. इस वेल्डिंग विधि से क्या दोष समाप्त किया जा सकता है? देखिए आपके सामने एक डायग्राम दिया गया है।
इसमें जॉइंट लगाने के लिए जॉब को क्लैंप किया गया। आप देख सकते हैं ये क्लैंप डिवाइस है, ये कोई पूरा वेल्डिंग जॉइंट नहीं है, ये क्लैंप डिवाइस है, यानी कि एक तरह का जिग फिक्सर है जिसका उपयोग ये कॉर्नर जॉइंट, ये देखिए ये कॉर्नर जॉइंट लगाने के लिए उपयोग किया गया है। तो इस तरह का इस ये मेथड उपयोग करके आप किस डिफेक्ट के अंदर कमी ला सकते हैं, यानी कि किस डिफेक्ट से बच सकते हैं। तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा डिस्टोर्शन, ऑप्शन सी इसमें राइट आएगा डिस्टोर्शन। यानी कि अगर आप ये कॉर्नर जॉइंट जो आप लगा रहे हैं, ये कॉर्नर जॉइंट लगाते समय टेकिंग करने से पहले आप इस तरह जॉब को यानी कि वर्क पीस को क्लैंप कर लेंगे, अच्छे से मजबूती से पकड़ लेंगे, तो उसके अंदर किसी भी प्रकार का डिस्टोर्शन नहीं आएगा। जैसे वेल्डिंग के दौरान आपको पता है कॉर्नर जॉइंट में अधिकतर कौन सा डिफेक्ट आता है, कौन सा आता है, एंगुलर डिस्टोर्शन। यानी कि अगर आप इस तरह से जॉइंट लगाएंगे या फिर इस तरह से जॉइंट लगाएंगे तो ये ये प्लेटें आपस में क्या है कि खिंच जाती है, ठीक है। क्या हो जाती है, जहाँ हमें 90 डिग्री में लगाना होता है वहाँ पे फिर ये जॉइंट कितना हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है, ऐसे हो जाता है, टेढ़ा हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से हम जिग या फिक्सर का प्रयोग करके डिस्टोर्शन में कमी ला सकते हैं, ठीक है। आगे बात समझ में, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 104, what is the reason of the defect of more spatter during arc welding. इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा option B, welding current too high. यानी कि वेल्डिंग करंट अगर ज़्यादा है, आप वेल्डिंग कर रहे हैं और आपने करंट ज़्यादा सेट कर रखा है, ठीक है, तो उससे क्या होता है कि वेल्डिंग के दौरान स्पेटर लॉस अधिक होता है। यानी कि जो हमारा पिघला हुआ मेटल है वो दानों के रूप में छिड़क कर बाहर निकलता रहता है, हमारा जो इलेक्ट्रोड है वो वेस्ट होता है। तो ऐसे डिफेक्ट वेल्डिंग के दौरान आ सकते हैं अगर आप वेल्डिंग के दौरान अधिक करंट का उपयोग करते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 105, what is the welding defect with no fusion of base metal on root face, side face और between the weld run. Welding दोष क्या है जिसमें बेस मेटल के रूट फेस, साइड फेस एवं वेल्ड रन के बीच में कोई फ्यूजन नहीं होता है। यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि उसे हम कौन सा डिफेक्ट कहेंगे कि जब हम किसी जॉइंट के ऊपर वेल्डिंग बीड लगाते हैं और वह वेल्डिंग बीड हमारे बेस मेटल के रूट फेस के साथ अच्छे से फ्यूज़ नहीं होती है या वो उस जॉइंट के किनारों के साथ अच्छे से फ्यूज़ नहीं होती है, तो वह कौन सा डिफेक्ट कहलाता है। तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा option C, उसे कहेंगे लैक ऑफ फ्यूजन, यानी कि फ्यूजन की कमी। वेल्डिंग के दौरान अगर फ्यूजन की कमी रह जाती है, यानी कि अगर हमारा जॉब अच्छे से फ्यूज़ नहीं हुआ है तो क्या होता है, वेल्डिंग बीड तो लग जाती है, जॉइंट के ऊपर वेल्डिंग बीड तो लग जाएगी, वेल्डिंग बीड जमा देंगे, लेकिन वो वेल्डिंग बीड क्या है कि हमारे जॉइंट के साथ अच्छे से फ्यूज़ नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से हमारा जॉइंट कमज़ोर रह जाता है। आगे बात समझ में, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 106, What is the defect shown in the figure. चित्र में दिखाया गया दोष क्या है। आप देख सकते हैं हमारे सामने ये तीन चित्र दिए गए हैं। अब क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि इन चित्रों में आप ऑब्जर्व कीजिए कि कौन सा डिफेक्ट इनके अंदर दिखाया गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जॉब का किनारा कटा हुआ है, यहाँ भी नज़दीक देखेंगे तो जॉब के किनारे कटे हुए हैं, यहाँ भी जॉब के किनारे कटे हुए हैं। अगर वेल्डिंग के दौरान बीड के आसपास में जॉइंट के किनारे कट जाते हैं, हमारे जॉब के किनारे कट जाते हैं, तो उसे कौन सा डिफेक्ट कहते हैं? तो आप सब जानते हैं अंडर कट। क्या कहते हैं उसे? अंडर कट। तो इसमें हम राइट आंसर देख लेते हैं कि आंसर की में हमें राइट आंसर क्या मिला है। जी हाँ, इसमें भी हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी अंडर कट। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 107, What is the result of inner cone of flame touching the molten metal while welding. Welding करते समय पिघली हुई धातु को छूने वाली लोह के भीतरी शंकु का क्या परिणाम होता है। यानी कि इस क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि गैस वेल्डिंग करते समय हमारे फ्लेम का जो इनर कोण होता है, ठीक है, हमारे फ्लेम का जो इनर कोण होता है, यदि वो पिघले हुए मेटल के टच हो जाता है तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है या क्या रिजल्ट वहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इसमें हमारा राइट आंसर है option B, cause of backfire. यानी कि अगर हमारा इनर कोन पिघले हुए मेटल के संपर्क में आ जाता है या पिघले हुए मेटल के टच हम कर देते हैं तो उससे क्या होता है, बैकफायर हो जाता है। क्या होता है, बैकफायर होता है। आपने देखा होगा गैस वेल्डिंग करते समय फट फट की आवाज़ आती है, तेज़ तेज़ आवाज़ आती है, जैसे कोई फटाका वहाँ पे जलाया गया है। तो ऐसी आवाज़ कब आती है, जब हमारा इनर कोन पिघले हुए मेटल के टच हो जाता है। आई बात समझ में, जिससे क्या होता है, नोजल ब्लॉक हो जाती है। क्या हो जाती है, नोजल कुछ समय के लिए ब्लॉक हो जाती है, तो वो फटाके की आवाज़ आती है। फिर क्या है कि वापस फ्लेम जलने लग जाता है, तो क्या हो जाता है, वो ब्लॉक निकल जाता है। अगर वो ब्लॉक परमानेंट हो जाए तो इससे बड़ा हादसा भी हो सकता है। आई बात समझ में? तो ध्यान रखें, गैस वेल्डिंग करते समय इनर कोण को पिघले हुए मेटल के टच ना कराएं, थोड़ा हल्का सा ऊपर उठाकर हम गैस वेल्डिंग करें। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 108, What defect will occur due to incorrect tilt of blow pipe. Blow pipe के गलत झुकाव के कारण क्या दोष होगा?
यानी कि अगर आप गैस वेल्डिंग कर रहे हैं, गैस वेल्डिंग के दौरान आप अगर ब्लो पाइप को अच्छे से मूव नहीं करेंगे या उसका ब्लो पाइप का जो एंगल आपको रखकर चलाना चाहिए, अगर वो एंगल आपका सही नहीं है तो वेल्डिंग के दौरान कौन सा डिफेक्ट वहाँ पे आ सकता है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। क्या आएगा? ऑप्शन डी, यानी कि वहाँ पर आपको अंडरकट दोष का सामना करना पड़ सकता है। कौन से दोष का सामना कर पड़ सकता है? अंडरकट, यानी कि वेल्डिंग के दौरान आपके वहाँ पे अंडरकट आ सकते हैं। आगे बात समझ में? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 109, how is the scale and oxide remove from stainless steel weld. Stainless steel weld से स्केल और ऑक्साइड को कैसे हटाया जाता है? यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि स्टेनलेस स्टील की वेल्डिंग के बाद में स्टेनलेस स्टील के ऊपर से स्केल और ऑक्साइड को कैसे रिमूव करेंगे, कैसे साफ करेंगे। इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा option D, heating up to 950। देखिए यहाँ पे 950 है, ध्यान रखना कितना है, 950 से 1100 डिग्री सेल्सियस है। यहाँ पे, यहाँ पे 9500 नहीं है, यहाँ 11000 नहीं है, यहाँ है 950 से 1100 डिग्री सेल्सियस। में यही बताया गया है कि 950 से 1100 डिग्री सेल्सियस तक हम पहले जॉब को गर्म करेंगे, उसके बाद तुरंत उस जॉब को क्या करेंगे, हम पानी में डुबो देंगे। इससे क्या होता है कि स्टेनलेस स्टील की जॉब के ऊपर जो ऑक्साइड की परत आ जाती है या ऑक्साइड बन जाता है वो रिमूव हो जाता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 110, what makes for the buckling of weld joint in stainless steel during cooling. शीतलन के दौरान स्टेनलेस स्टील में वेल्ड जॉइंट के बकलिंग के लिए क्या बनाता है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, कम तापीय चालकता। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 111, what is the name of short weld made prior to welding to hold the plates in perfect alignment. प्लेटों को सही संरेखण में रखने के लिए वेल्डिंग से पहले किए गए शॉर्ट वेल्ड का क्या नाम है? यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि वेल्डिंग से पहले, आपको पता है, सबको पता है, आप समझ में भी आ गया होगा कि वेल्डिंग करने से पहले हम जॉब को क्या क्या करते हैं, छोटे-छोटे वेल्डिंग के टाँके लगाते हैं, पता है आपको, ताकि हमारा जॉब क्या रहे, अलाइनमेंट में प्रॉपर, जो हम जो अलाइनमेंट चाहते हैं, जिस तरह हम उसको सेट करना चाहते हैं जॉब को, वो उसी अलाइनमेंट में सेट रहे, उसके लिए हम जॉब के ऊपर क्या करते हैं, छोटे छोटे वेल्डिंग के टाँके लगाते हैं। तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, टेक वेल्ड। क्या कहते हैं उसको? टेक वेल्ड या टेकिंग। आगे बात समझ में? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 112, what is the type of distortion shown. किस प्रकार का विरूपण दिखाया गया है? आपके सामने एक चित्र दिखाया गया है, तो ये हमसे क्वेश्चन में यही पूछ रहा है कि इस चित्र के अंदर किस प्रकार का डिस्टोर्शन दिखाया गया है। तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, लॉन्गिट्यूडनल डिस्टोर्शन। यानी कि आप देख रहे हैं कि वेल्डिंग करने से क्या हो गया है, इस जॉब की लंबाई में विरूपण आ गया है, यानी कि लंबाई में डिस्टोर्शन आ गया है, लंबाई कम हो गई है। पहले लंबाई यहाँ तक थी, बाद में लंबाई के अंदर इतना डिस्टोर्शन आ गया है। ठीक है, तो लंबाई के अंदर जो डिस्टोर्शन आता है उसको हम क्या कहते हैं, लॉन्गिट्यूडनल डिस्टोर्शन। आगे बात समझ में? तो चित्र के अंदर हमें यही दिखाया गया है। इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 113, what is the method of controlling method of distortion shown. दिखाए गए विरूपण को नियंत्रण करने की विधि क्या है? आप देख सकते हैं इसमें भी हमें एक चित्र दिखाया गया है। तो क्वेश्चन में हमसे यही पूछा गया है कि अगर हम इस जॉब को वेल्ड कर रहे हैं तो इस जॉब के अंदर डिस्टोर्शन ना हो, इसके लिए इस चित्र में डिस्टोर्शन कंट्रोल का कौन सा तरीका अपनाया गया है। तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, डाइवर्जिंग अलाउंस। यानी कि आप देख सकते हैं ये एक रिंग सी फंसा रखी है इसके अंदर। ये क्या करता है, हमारे जॉब का जो गैप है, हमारे जॉइंट का जो गैप है उसको इक्वल रखता है। क्या रखता है? इक्वल रखता है। यानी कि इसको लगाने के बाद में हमारे जॉइंट का जो गैप है वो बराबर रहेगा, इसलिए हम इसका प्रयोग करते हैं, जिसकी वजह से ट्रांसफर डिस्टोर्शन यहाँ पर क्रिएट नहीं होगा। आगे बात समझ में? तो ट्रांसवर्स डिस्टोर्शन से बचने के लिए इसका हम प्रयोग करते हैं। इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 114, what is the method of controlling method of distortion shown. दिखाए गए विरूपण को नियंत्रण करने की विधि क्या है? यानी कि देखिए आपके सामने ये एक चित्र दिखाया गया है, आपके सामने देख सकते हैं आप, ये एक वेल्डिंग जॉइंट का चित्र है जिसमें आप देख सकते हैं इस जॉइंट के अंदर यहाँ जो गैप है, क्या उतना ही गैप यहाँ है? साफ साफ दिखाई दे रहा है यहाँ पे गैप कम है, यहाँ पे गैप कम है, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि गैप काफ़ी बढ़ गया है। तो क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि इस प्रकार के डिस्टोर्शन से बचने के लिए आप क्या करेंगे। तो इसमें हमने पिछले ही क्वेश्चन के अंदर देख लिया था कि जॉइंट के अंदर के गैप को बराबर रखने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे? डाइवर्जिंग अलाउंस का। किसका प्रयोग करेंगे? डाइवर्जिंग अलाउंस, जो एक प्रकार की क्लिप सी आती है जो यहाँ पे जगह जगह लगा देते हैं, जिसकी वजह से क्या है कि हमारे जो प्लेट होती है या हमारा जॉब है उनके बीच का जो गैप है वो मेंटेन रहता है, बराबर रहता है। आगे बात समझ में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 115, what is the type of distortion shown, किस प्रकार का विरूपण दिखाया गया है? तो ये आपके सामने चित्र दिखाए गए हैं। तो क्वेश्चन में हमसे यही पूछा गया है कि ये किस प्रकार का डिस्टोर्शन इन चित्रों के अंदर दिखाए गए हैं। तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, एंगुलर डिस्टोर्शन। आप देख सकते हैं जो हमें 90 डिग्री में सेट करना था, लेकिन वेल्डिंग करने के बाद में जॉब का जो एंगल है वो गड़बड़ हो गया है। जो यहाँ पे 180 डिग्री में हमें जॉइंट करना था, लेकिन जॉब खिंच गया है, यानी कि वेल्डिंग से जॉब टेढ़ा हो गया है और उसका जो एंगल था वो भी डिस्टर्ब हो गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉर्नर जॉइंट हमें 90 डिग्री में लगाना था, लेकिन वेल्डिंग करने से क्या हो गया है, जॉब का एंगल बिगड़ गया है। तो वेल्डिंग करने के बाद में जॉब के एंगल में अगर डिस्टॉर्शन आ जाता है तो उसे हम एंगुलर डिस्टॉर्शन कहते हैं। आगे बात समझ में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है question number 116, what type of defect will occur due to evaporation of the trapped gas from the liquid metal. तरल धातु में फंसी गैस के वाष्पीकरण के कारण किस प्रकार का दोष होगा? यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि वेल्डिंग के दौरान अगर हमारी वेल्डिंग बीड के अंदर बाहर की गैस फंस गई है या गैस अंदर रह गई है और सॉलिड होते समय जब हमारा पिघला हुआ मेटल सॉलिड होता है उस समय अगर वो गैस बाहर निकलती है तो उसकी वजह से कौन सा डिफेक्ट हमारे वेल्डिंग बीड में आ सकता है। तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, पोरोसिटी। आप देखा होगा आपने वेल्डिंग करने के बाद में वेल्डिंग बीड के अंदर बारीक बारीक होल हो जाते हैं, उसे क्या कहते हैं, पोरोसिटी कहते हैं। और वो किस वजह से आती है, बाहर की गैसें अंदर फंस जाती है या प्रवेश कर जाती हैं और बाद में वो गैसें बाहर निकलती है। जब जैसे जैसे मेटल सॉलिड होता है वो गैसें क्या निकलती कर, होती है, बाहर निकलती है, तो उसकी वजह से हमारे वेल्डिंग बीड में होल हो जाते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 117, which welding the slag inclusion defect will occur. कौन सा वेल्डिंग स्लैग इंक्लूजन दोष होगा? यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि इन दिए गए वेल्डिंग प्रोसेस में से वह कौन सा वेल्डिंग प्रोसेस है जिसके अंदर स्लैग इंक्लूजन का डिफेक्ट आ सकता है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा option A, manual metal arc welding. यानी कि मैनुअल मेटल आर्क वेल्डिंग एक ऐसा वेल्डिंग प्रोसेस है जिसके अंदर हम फ्लक्स कोटेड इलेक्ट्रोड का प्रयोग करते हैं और स्लैग इंक्लूजन उसी वेल्डिंग प्रोसेस के अंदर होता है जिसमें हम फ्लक्स का प्रयोग करते हैं। ठीक है, क्योंकि स्लैग वही बनता है जहाँ पर हम फ्लक्स का यूज़ हम करते हैं। फ्लक्स क्या होता है, वेल्डिंग के दौरान बर्न होता है, जलता है और उससे क्या बनता है, स्लैग बनता है। बाकी आप देख सकते हैं tungsten inert gas welding, TIG welding है, इसमें किसी प्रकार का फ्लक्स यूज़ नहीं करेंगे तो स्लैग नहीं बनेगा, स्लैग नहीं बनेगा तो कोई स्लैग इंक्लूजन नहीं होगा। उसके अलावा देख लेते हैं metal inert gas welding, MIG welding. MIG welding में भी हम किसी प्रकार का फ्लक्स यूज़ नहीं करते हैं। फ्लक्स यूज नहीं करेंगे तो स्लैग नहीं बनेगा और स्लैग नहीं बनेगा तो स्लैग इंक्लूजन कहाँ से होगा। Oxy acetylene gas welding, gas welding में भी हम फ्लक्स यूज़ नहीं करते हैं तो फ्लक्स यूज नहीं करेंगे तो स्लैग इंक्लूजन नहीं होगा। और slag inclusion manual metal arc welding में हो सकता है क्योंकि हम इसमें फ्लक्स कोटेड इलेक्ट्रोड का प्रयोग करते हैं। आगे बात समझ में, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा हमारा अगला क्वेश्चन है question number 118, what will happen if the current is low while arc welding. Arc welding करते समय यदि हमारा करंट, वेल्डिंग के करंट जो है बहुत कम हमने सेट कर रखा है तो उससे क्या होगा, जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी, मेटल के किनारे ठीक से नहीं पिघलेंगे। यानी कि हमारा जो बेस मेटल है, जिस जॉब को हम वेल्ड करना चाहते हैं उसके किनारे अच्छे से पिघलेंगे नहीं, वो जॉब जो है अच्छे से फ्यूज नहीं होगा, फ्यूजन की कमी उसमें रह जाएगी। तो ये डिफेक्ट वहाँ पे आ सकता है अगर आप कम करंट का उपयोग करते हैं। आगे बात समझ में, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 119, what is the use of intermediate tacks on a weld setting of plate. Plate की एक वेल्ड सेटिंग पर मध्यवर्ती टैक्स का उपयोग क्या है। देखिए क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि वेल्डिंग करते समय आप जगह जगह टेकिंग करते हैं तो जगह जगह इंटरमीडिएट टेकिंग करने का उपयोग क्या है। ठीक है, तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा option D, alignment and to maintain the position of joint. यानी कि जॉब को अलाइनमेंट में बनाए रखने के लिए और जॉब को सही पोजीशन में स्थित रखने के लिए हम क्या करते हैं, टेक ऑफ वेल्ड का प्रयोग करते हैं। यानी कि जॉब की टेकिंग करते हैं, इंटरमीडिएट टेकिंग करते हैं, यानी कि जगह जगह हम टेकिंग कर देते हैं। आगे बात समझ में, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 120 यानी कि 120, what is the main reason that aluminium is difficult to weld. यानी कि एल्यूमिनियम को वेल्डिंग करने के दौरान जो कठिनाई आती है उसका रीज़न क्या है, मेन कारण क्या है। तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, ऑक्साइड फॉर्मेशन। यानी कि एल्यूमिनियम के ऊपर ऑक्साइड की फॉर्मेशन होती है जो क्या करती है, वेल्डिंग के दौरान कठिनाई उत्पन्न करती है। यानी कि एल्यूमिनियम अपने पिघलने तक भी अपना कलर नहीं बदलता है, जिससे हमें पता नहीं चलता कि एल्यूमिनियम पिघला है कि नहीं पिघला है, और अचानक पिघल के एल्यूमिनियम वेस्ट हो जाता है। ठीक है, ओवर हीट हो जाता है, हमें पता ही नहीं चलता कि एल्यूमिनियम ओवर हीट भी हो गया है, क्योंकि एल्यूमिनियम की जो ऑक्साइड होता है उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो एल्यूमिनियम की मेल्टिंग पॉइंट से अधिक है। ठीक है, तो हमें पता नहीं चलने देता है, ऑक्साइड की परत ऐसे कैसे उसके ऊपर रहती है। ठीक है, एल्यूमिनियम की जॉब के ऊपर जमी हुई रहती है और तुरंत एल्यूमिनियम को क्या हो जाता है, मेल्ट हो जाता है और हमारा जॉब खराब हो जाता है। तो ये एल्यूमिनियम के ऊपर जो ऑक्साइड की परत होती है ये वेल्डिंग के दौरान हमें डिस्टर्ब करती है। आगे बात समझ में, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 121, when does the defect of gouging on cutting face take place. Cutting face को काटने पर उसमें गोजिंग का दोष कब लगता है? यानी कि क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है कि गैस कटिंग करते समय अगर जॉब आधा अधूरा कटता है, कभी-कभी क्या होता है कि जॉब अच्छे से कटता नहीं है, कहीं कहीं भी जॉब छूट जाता है, थोड़ा सा गड्ढा रह के छूट जाता है, ऐसी कंडीशन कब उत्पन्न होती है? तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा option C, excessive speed inadequate pre heating. यानी कि अगर आप अत्यधिक गति यानी कि तेज गति के साथ अगर आप कटिंग करना चाहेंगे, यानी कि फास्ट कटिंग करना चाहेंगे, या आप जॉब को अच्छे से प्री हीट नहीं करेंगे, तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, जॉब अच्छे से कटता नहीं है, थोड़ा गड्ढा हो जाता है। जॉब पूरा कटने से पहले ही आप आगे बढ़ जाएंगे तो क्या होगा, जॉब अच्छे से कटेगा नहीं। ठीक है, तो ऐसी कंडीशन वहाँ पे उत्पन्न हो सकती है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 122, what method of heating is done to remove bending distortion of weld joint with wedge shaped area. Wedge के आकार वाले क्षेत्र के साथ वेल्ड जॉइंट के झुकने वाले विरूपण को दूर करने के लिए हीटिंग की क्या विधि है? देखिए क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि बेंडिंग डिस्टोर्शन को रिमूव करने के लिए, बेंडिंग डिस्टोर्शन से बचने के लिए हमें कौन सी हीटिंग प्रोसेस का प्रयोग करना चाहिए, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, ट्रायंगुलर हीटिंग। आगे बात समझ में, तो इस प्रकार से हमने 122 क्वेश्चन इस मॉडल पेपर के कंप्लीट कर लिए हैं। ठीक है, सारे एमसीक्यू क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, हर प्रकार के एग्जाम में ये देखने को मिल जाते हैं, चाहे आईटीआई का एग्जाम हो या कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो। तो ये निम्मी के द्वारा बनाए गए क्वेश्चंस हैं जो हर प्रकार की एग्जाम एजेंसी यूज़ करती है, सभी प्रकार के डिपार्टमेंट इन निम्मी के क्वेश्चनों को ही फॉलो करता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट मॉडल पेपर के साथ। नमस्कार, जय हिंद।